हाय गाइस सो आज के इस वीडियो में मैं आपको डिमॉन्स्ट्रेट करूँगा कि कैसे हमारी मारुति सुजुकी कार में माइक्रो हाइब्रिड सिस्टम जो अवेलेबल होता है, जिसमें Auto Start स्टॉप का फ़ंक्शन अवेलेबल होता है हमारी मारुति सुजुकी कार में, ये कैसे वर्क करता है। सो, जैसे कि आप देख सकते हैं गाइस कि मैंने गाड़ी स्टिल पोजीशन में रोक ली है और मेरा माइक्रो हाइब्रिड सिस्टम अभी एक्टिवेट है। यहाँ पे बैटरी का इंडिकेटर शो कर रहा है कितने परसेंट चार्ज है। माइक्रो हाइब्रिड का स्टार्ट स्टॉप फ़ंक्शन काम करने के लिए आपकी कुछ कंडीशंस मेट होना ज़रूरी है। पहली कंडीशन ये है कि आपकी गाड़ी न्यूट्रल में होनी चाहिए, आपकी सीट बेल्ट भी लगी होनी चाहिए। सारी कंडीशंस मेट हो रही हैं तो आप जैसे ही अपना क्लच छोड़ेंगे सो आपका इंजन अपने आप ऑफ़ हो जाएगा। ये देखिए गाइस, जैसे ही आपका इंजन ऑफ़ हो जाएगा आपको यहाँ पे एक ग्रीन कलर का ए सिंबल आएगा। इसका मतलब ये है कि फंक्शन ये सिंबल शो कर रहा है कि आपका इंजन स्टॉप हो चुका है। अब आपका इंजन तीन कंडीशंस में स्टार्ट हो सकता है। पहली कंडीशन ये है कि अगर आप अपना क्लच पूरी प्रेस कर दें, या दूसरी कंडीशन ये है कि आप जैसे ही अपनी सीट बेल्ट को रिलीज करेंगे तब भी आपका इंजन स्टार्ट हो जाएगा और कोई भी डोर ओपन करते भी आपका इंजन स्टार्ट हो जाएगा। सो मैं आपको क्लच वाला तो आप सबको नॉर्मली पता होगा, और जो अब दूसरे फ़ंक्शन है लाइक डोर वाला, तो मैं आपको शो करता हूँ। जैसे ही मैं अपनी गाड़ी का डोर ओपन करूँगा, ये देखिए, ये देखिए गाइस, जैसे ही मैंने अपनी गाड़ी का डोर ओपन किया तो गाड़ी का माइक्रो हाइब्रिड सिस्टम मीन्स आपकी गाड़ी Auto Start हो गई। सेम अगर मैंने अपनी सीट बेल्ट रिलीज़ करी होती तो भी हमारी तो भी हमारी गाड़ी का इंजन ऑन हो जाता दोबारा। सो, आप इस फ़ंक्शंस को बंद भी कर सकते हैं। आपको ये फ़ंक्शन बंद करने के लिए आप जहाँ पे आपको लाइट का लीवर्स दिया हुआ है, आप यहाँ पे एक ऑटो ऑफ़ का बटन दिया हुआ है, आप इसको प्रेस करते ही आपका Auto Start स्टॉप फ़ंक्शन बंद हो जाएगा। मीन्स आपका माइक्रो हाइब्रिड सिस्टम बंद हो जाएगा, auto start stop function. So जैसे ही मैंने इसे प्रेस करूँगा, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक येलो सिंबल आ चुका है। ये सिंबल ये शो कर रहा है कि आपका micro hybrid system means auto start stop function अभी आ, बंद हो चुका है। और आप इसको अगर दोबारा से ऑन करना चाहते हैं तो आपको वही सेम बटन को दोबारा जाके प्रेस कर देना होगा। वो प्रेस करते ही जैसे ही आपके यहाँ पे कोई सिंबल वो ऑफ हो जाएगा, सो यहाँ पे कुछ भी शो नहीं कर रहा होगा, तो इसका मतलब कि आपका माइक्रो हाइब्रिड सिस्टम काम कर रहा है। और जब भी आपके आइडियल पोजीशन पे आके खड़े होंगे और आपकी गाड़ी न्यूट्रल में न्यूट्रल में होगी और आपकी सीट बेल्ट भी लगी होगी, सो आपके जैसे ही आप अपने क्लच को रिलीज़ करेंगे, फ्री करेंगे, सो आपकी गाड़ी तुरंत ही ऑटो ऑफ हो जाएगी और यहाँ पे आपको ग्रीन सिंबल शो होगा, जैसे कि अभी आपने पहले देख रखा है। सो गाइज यही है मारुति सुजुकी कार्स में Auto Start स्टॉप फ़ंक्शन जो कि अवेलेबल है हमारी गाड़ी में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.